गुड मॉर्निंग बच्चों, इसके पहले एक्सरसाइज में मैंने आपको पढ़ाया था कोशिका। आज हम आपको उसके आगे स्टार्ट करते हैं कोशिका की संरचना के बारे में। तो कोशिका की संरचना का मतलब है कि कोशिका का मुख्यतः निर्माण जो है वो तीन भागों में है। एक क्या है कोशिका झिल्ली, जो उसके बाहर का आवरण होता है, एक बीच में केंद्रक होता है, केंद्रक, और उसके बाद में एक कोशिका द्रव्य होता है, मतलब उसके बीच में एक पदार्थ भरा होता है जिसे कोशिका द्रव्य कहते हैं। ये तीन भाग मुख्यतः होते हैं उसमें। अब इस आधार पर कोशिका के दो दो भागों में बांटा गया है या उसकी दो प्रकार की होती हैं कोशिकाएं। कौन-कौन सी, जिसे जंतु कोशिका और वनस्पति कोशिका। अब हम बात करते हैं आपको कुछ कोश की बात करें कि कोशिका, तो कोशिका के जो बाहरी एक ये इसमें भी होती है, ये जंतु कोशिका दिखाई गई है और ये पादप कोशिका। तो इसके बाहर की एक पट्टी होती है और इसमें एक ये होती है, ठीक है, ये जो अंदर की है उसे क्या कहते हैं, कोशिका झिल्ली कहा जाता है। कोशिका झिल्ली क्या करती है, किसी भी किसी भी कोशिका को एक रूप प्रदान करती है और उसके बाहर के जो पदार्थ होते हैं उनसे उनको अंदर बाहर आने का नियंत्रित करती है, मतलब आने जाने से नियंत्रित करती है। उसके बाद बात करें कोशिका भित्ति की, तो कोशिका भित्ति जो ये है, ये मोटी एक जो परत होती है बाहर की, कोशिका के बाहर पाई जाने वाली, उसे कहते हैं कोशिका भित्ति। लेकिन ये पादप कोशिका में ही कोशिका भित्ति पाई जाती है और ये बहुत दृढ़ होती है, ये सेलुलोज की बनी होती है। इसके अलावा यहाँ पे केंद्रक होता है। केंद्रक का मतलब ये जो भाग होता है ये इसमें केंद्रक है, जबकि इसमें भी केंद्रक होता है, लेकिन तो केंद्रक भी पाया जाता है। एक होता है क्या, बीच का जो खाली स्थान जिसमें, जिसे जीव द्रव्य कहते हैं, ये ये यहाँ पे, ठीक है, उसे जीव द्रव्य कहते हैं, जिसमें विभिन्न प्रकार की विभिन्न प्रकार के ये जो हमारे कुछ जीव द्रव्य हैं वो तैरा करते हैं, ठीक है। अब बात करें तो जीव द्रव्य में भी तीन पार्ट हैं। जीव द्रव्य जो ये है, एक ऐसा स्थान जिसमें, जिसे, जिसमें क्या होंगी, कोशिका कोशिका द्रव्य होता है और उसमें रिक्तिका मतलब खाली स्थान भी, जैसे ये रिक्तिका हो गई, उसके अलावा यहाँ पे केंद्रक। तो ये अभी मैंने आपको बताया कि ये अंदर का जो भाग है वो पूरा जीव द्रव्य हो गया, इसमें भी अंदर जीव द्रव्य जिसमें तीन भाग हो गए, खाली स्थान भी होता है और जिसमें एक कोशिका द्रव्य होता है और प्लस केंद्रक होता है। हाँ, इसके बाद में बात करें कि कुछ हमारी केंद्रक से जुड़ी हुई, केंद्रक से हो, ये केंद्रक है, कुछ केंद्रक से भी कह सकते हैं, कुछ बिना केंद्रक के भी होती हैं। तो जो ये कुछ पत्तियां होती हैं या जो जालिका होती है, ये जालिका उसे क्या कहते हैं, अंतःद्रवी जालिका। किसमें पाई जाती हैं, इनमें। तो ये आपको दिखाया गया है कि कुछ हैं हमारे जो चाहे पादप हो चाहे जंतु कोशिका, उनमें दोनों में कॉमन होते हैं। इसके अलावा कुछ जो निश्चित हैं वो उसी में पाए जाते हैं। अब बात करें तो ये जैसे इसमें क्या हरित लवक हैं, कोशिका भित्ति पाई जाती, तो कोशिका भित्ति किसमें पाई जाती है? सिर्फ पादप में। रिक्तिका तो रिक्तिका दोनों में होती है, ठीक है। <clears throat> ए इसमें सॉरी इसमें रिक्तिका होती हैं और इसमें जल की भी मात्रा पाई जाती है। तो इस तरह कई, तो अब यहाँ पे एक एक करके अब इनके भागों के बारे में जानते हैं। तो अब राइबोसोम, तो जो हमारी अंतः अंतःद्रवी जालिकाएं थी <clears throat> उनके ऊपर अंतः अंतःप्रद्रवी जालिका है या झिल्ली है, उसकी सतह पर कुछ दानेदार रचना पाई जाती है, संरचना, तो उन्हें क्या कहते हैं? राइबोसोम कहते हैं। राइबोसोम का मुख्यतः कारण क्या, कार्य क्या है? वो वो प्रोटीन को संश्लेषित करने का काम करती है। अब बात करें तो राइबोसोम की सबसे पहले खोज ए क्लाडे ने उन्नीस उन्नीस सौ तैंतालीस में किया था, ठीक है, मतलब उन्होंने देखा था और उन्होंने उसको कहा था माइक्रोसोम। जबकि उन्नीस सौ अट्ठावन में रॉबर्ट और हेग्नू ने इसका नाम क्या दिया? राइबोसोम दिया। इसके बाद बात करें माइटोकॉन्ड्रिया, तो माइटोकॉन्ड्रिया क्या है? ये देखिए, ये इस टाइप से, ठीक है। तो माइटोकॉन्ड्रिया क्या है, इसकी खोज की थी आल्टमैन ने, आल्टमैन ने तथा आल्टमैन तथा फ्लेमिंग ने की थी अट्ठारह सौ बयासी में। यह एक दोहरी झिल्ली से घिरी कैप्सूल के आकार की संरचना होती है जो श्वसन क्रिया में भाग लेकर ऊर्जा उत्पन्न तथा संचित करता है, मतलब उस ऊर्जा बनाने का और उसको संचित करने का कार्य करती है। इसे कोशिका का, इसीलिए इसे कोशिका का पावर हाउस या ऊर्जा गृह कहा जाता है। अब बात करें गाल्जी काय, तो गाल्जी काय की सर्वप्रथम जो खोज थी वो की थी कैमिलो गाल्जी ने की थी, उन्हीं के नाम पे गाल्जी काय इसका नाम कर दिया। ये इसे लिपोकांड्रिया और पौधों के संदर्भ में क्या कहते हैं? डिक्टोसोम कहते हैं, ठीक है। ये कोशिका के भीतर तथा बाहर पदार्थों को भेजने का कार्य करता है, मतलब कोशिका के अंदर भीतर पदार्थों को भेजने का कार्य करता है, या कह सकते हैं ये सूक्ष्म नलिकाओं के समूह एवं थैलियों का बना होता है। और ये सीधी बात क्या, पदार्थों को इधर उधर उसको ग्रहण करने का या उसको अरे उसको भंडार करने का, उसको स्रवित मतलब इधर उधर पहुंचाने का काम करता है। लाइमोसोम, लाइसोसोम जो है इसका सर्वप्रथम डी ड्यू डी ड्यू ने 1955 में इसकी खोज की थी। ये ये अपचयन से भरी, सीधी बात क्या है, इनका कार्य क्या है कि ये भोजन को पचाने का कार्य करते हैं, भोजन को पचाने का कार्य करते हैं। और ये ये कोशिका में आने वाले पदार्थों को जो भी खाते पीते हैं उनको पचाने का कार्य करता है, ठीक है। इसके अलावा भी हमारे बहुत से हैं, जैसे कोशिका झिल्ली। तो कोशिका झिल्ली जो है वो हमने बताया था कि ये हमारे सिर्फ और सिर्फ मतलब ये दोनों में पाई जाती है, किसमें, जंतु और पादप। ये एक ऐसी झिल्ली है जो रोकती है, जबकि कोशिका भित्ति जो है वो कोशिका भित्ति क्या होती है, सिर्फ हमारी पादप कोशिकाओं में पाया जाता है। ये दृढ़ आकार की होती है जो ये प्रयास करती है कि इसे <clears throat> उसको, और वो काहे की बनी होती, मतलब उसको एक दृढ़ता प्रदान करती है। और ये काहे की बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है, ठीक है। इसी तरह और भी इसके पार्ट हैं जिनके बारे में आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाएंगे।